बहुत बड़ी खुशखबरी, फाइनली यहाँ पर टेक्निकल के पद पे आपकी भर्ती आ चुकी है। भारत के सभी युवा इस सेना भर्ती में भाग ले सकते हैं। आर्मी के पद पे ये आपकी जो भर्ती होने को जा रही है। मैं यहाँ पर दोस्तों आपको बताऊंगा कि कौन सा ये सेंटर है। इसमें दोस्तों काफ़ी समय से बच्चे इंतजार कर रहे थे क्या टेक्निकल की भर्ती कब निकलेगी, टेक्निकल के पद पे भर्ती कौन से सेंटर में होगी। यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, आप सभी के लिए गुड न्यूज़ है, क्योंकि दोस्तों इस सेंटर में टेक्निकल, GD और ट्रेडमैन के पद पे भर्ती होने को जा रही है। और देश के सभी युवा यानी कि भारत में से किसी भी कोने में से हो तो दोस्तों आप यहाँ पर टेक्निकल, GD और ट्रेडमैन के पद पे भर्ती देख सकते हैं। और आपको बता दूं यहाँ पर स्पष्ट लिखा हुआ कि all state, all state, all state. तो मैं आपको इस सेंटर की पूरी जानकारी बताऊंगा कि भर्ती कब से शुरू होने वाली है और इसमें कितनी वैकेंसी निकल सकती हैं टेक्निकल के पद पे, ठीक है, GD के पद पे, ट्रेडमैन के पद पे। तो वीडियो पूरा आपको देखना है। और उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं, जो भाई चैनल पर नया, चैनल आपके सामने आ चुका है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना और बेल के आइकन को ऑल पर सेट कर देना और वीडियो को दोस्तों अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कर देना। मैं यहाँ पर दोस्तों आपको बता देता हूँ आपके कौन से सेंटर की भर्ती होने वाली। UHQ enrolment, ठीक है, rally two signal training centre Panaji Goa. तो ऊपर यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों आपकी जो भर्ती है यानी कि two signal training centre Panaji Goa में आपका जो पणजी गोवा में ये सेंटर है, सिग्नल ट्रेनिंग सेंटर की भर्ती होने वाली है। और वन सिग्नल ट्रेनिंग सेंटर की भी भर्ती बहुत जल्दी आने को है, यानी कि आपको बहुत जल्दी नोटिफिकेशन मिल जाएगा। और जितने भी सेंटर हैं, क्योंकि काफ़ी भाई वेट कर रहे हैं कि यार मेरे सेंटर की भर्ती कब निकलेगी, क्योंकि मुझे अपने ही सेंटर में जाना है। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ आपकी जो भर्ती का प्रोसेस है ये कैसे कैसे पाँच सितंबर से शुरू हो जाएगा और दस सितंबर तक यानी कि चलेगा। आपको सीधा सीधा दोस्तों two signal training centre Panaji Goa में जाना है, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों ये रिलेशन भर्ती है, साथ में दोस्तों स्पोर्ट्समैन के पद पे भी भर्ती यहाँ पर ली जा रही है, यानी कि कराई जा रही है। मैं यहाँ पर सबसे पहले आपको बता देता हूँ भर्ती का पूरा प्रोसेस, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर सबसे पहले ए पॉइंट पे लिखा हुआ है, आपके यहाँ पर डॉक्यूमेंट चेक करेंगे। जब आप सेंटर में जाओगे तो आपके रिलेशन, ठीक है, आपका डोमिसाइल, कुछ डॉक्यूमेंट यहाँ पर चेक किए जाएंगे, ठीक है। फिर आपके उसके आधार पर आपको सेंटर के अंदर लिया जाएगा, ठीक है। फिर वहाँ पर दोस्तों आपका दिया हुआ कि फिजिकल फिटनेस टेस्ट होगा, फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट होगा, फिर यहाँ पर आपका जो मेडिकल एग्जाम होगा। तो यहाँ पर जो प्रोसेस है वो कंप्लीट उसी दिन करा लेंगे। तो यहाँ पर देखो पाँच सितंबर को आपकी भर्ती होगी टेक्निकल की। देश के सभी युवा यानी कि भारत में से किसी भी कोने में से हो, किसी भी राज्य से हो, ठीक है, तो वो दोस्तों पाँच तारीख को पहुंच जाना। उनको सुबह चार बजे आपको सेंटर के बाहर अपनी लाइन लगा लेनी है, ठीक है। टेक्निकल के पद पे भर्ती होगी।
और ये पहला सेंटर है जिसमें टेक्निकल के पद पे भर्ती आई है। पाँच सितंबर को दोस्तों आपकी भर्ती होगी। फिर उसके बाद दोस्तों यहाँ पर इन्होंने बता दिया है कि छः सितंबर को छः सितंबर को जैसे ही टेक्निकल के पद पे भर्ती हो जाएगी तो आगे का जो प्रोसेस है जैसे कि डॉक्यूमेंट, मेडिकल, ठीक है, फाइनल डॉक्यूमेंट चेक, तो वो दोस्तों आगे कंटिन्यू हम छः तारीख से शुरू कर देंगे, ठीक है। फिर दोस्तों यहाँ पर सात सितंबर को आप देख सकते हैं आपकी यहाँ पर अग्निवीर GD के पद पे भर्ती होगी और यहाँ पर स्पोर्ट्समैन के पद पे भी भर्ती ली जा रही है। ऑल स्टेट यहाँ पर दिया हुआ है, तो सभी देश के युवा इसमें भाग ले सकते हैं और ये आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं आठ सितंबर को जैसे ही आपके सात सितंबर को GD के पद पे भर्ती करा लेंगे तो आठ सितंबर को आपके डॉक्यूमेंट, ठीक है, मेडिकल एग्जामिनेशन की वो डेट देंगे और आगे का प्रोसेस यहाँ पर वो करवाते रहेंगे, ठीक है। फिर यहाँ पर दोस्तों आपकी होगी नौ सितंबर को ट्रेडमैन के पद पे भर्ती, ठीक है, अग्निवीर ट्रेडमैन के पद पे भर्ती होगी। और वहीं पर दोस्तों यानी कि आपके डॉक्यूमेंट चेक होंगे, फिजिकल फिटनेस टेस्ट होगा और फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट होगा, ठीक है। अब जैसे ही आपका नौ सितंबर को कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद दस सितंबर को आपका जो आग, आगे का प्रोसेस चलेगा वो यहाँ पर लिया जाएगा। और मैं सभी भाइयों से रिक्वेस्ट करता हूँ इनसे, इस सेंटर में दोस्तों देखो ट्रेडमैन, ठीक है, GD और टेक्निकल के पद पे भर्ती होने वाली और सभी देश के युवा यानी कि सभी स्टेट से इस सेना भर्ती में जा सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर कैटेगरी देख सकते हैं, ठीक है, ट्रेड कैटेगरी, और यहाँ पर दोस्तों आपकी स्टेट जैसे कि जो भी दी हुई है यहाँ पर ऑल स्टेट लिखा हुआ है, तो सभी जितने भी स्टेट हमारे भारत में हैं वो यहाँ पर भर्ती के लिए जा सकते हैं। अब यहाँ पर देखो आपकी ए पॉइंट पे अग्निवीर टेक्निकल के पद पे, अग्निवीर GD के पद पे, स्पोर्ट्समैन की जो यहाँ पर आउट आउटस्टैंडिंग स्पोर्ट्समैन के पद पे भर्ती करा रहे हैं वो भी यहाँ पर दिया हुआ, ऑल स्टेट से देख सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों जो ट्रेडमैन में भर्ती होगी, जो ट्रेडमैन में भर्ती होगी वो सेप, स्टेवर्ड, ड्रेसर, ठीक है, और हाउसकीपर और वॉशरमैन के पद पे यहाँ पर आपकी जो भर्ती ली जा रही है। तो दोस्तों ये आपके लिए बड़ी गुड न्यूज़ थी, क्योंकि काफ़ी भाई समय से इंतज़ार कर रहे थे टेक्निकल के पद पे कौन से सेंटर में भर्ती होगी। तो आप सभी से मैं रिक्वेस्ट है, तो जो भाई चैनल पर नया है चैनल को यार सब्सक्राइब कर लेना, आगे वीडियो को शेयर कर देना, क्योंकि सभी भाइयों का जो इंतज़ार था कि यार कौन से सेंटर में टेक्निकल की भर्ती निकलेगी, तो फाइनली यहाँ पर वो टेक्निकल की भर्ती आ चुकी है। और मैं आपसे उम्मीद करता हूँ कि आप इस वीडियो को आगे शेयर करेंगे और इस सेंटर की भर्ती में ज़रूर जाएंगे। अब यहाँ पर दोस्तों आपकी जो वैकेंसी है कितनी निकल सकती है, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, देखो इस सेंटर में दोस्तों लगभग यहाँ पर इस बार जो भर्ती हो, होगी तो उसमें दोस्तों समथिंग यहाँ पर ढाई सौ प्लस वैकेंसी जा सकती है, क्योंकि टेक्निकल की भर्ती सिर्फ इसमें ही है, ठीक है। तो अब उम्मीद करते हैं कि कितनी वैकेंसी आ सकती हैं, कितनी इसमें निकल सकती हैं, तो वो भी अब जब लिस्ट टकेगी हमको पता चल जाएगा। वैसे ढाई सौ से प्लस वैकेंसी जाने की पूरी आशंका है। तो ये वीडियो थी दोस्तों आपके लिए, यानी कि सितंबर में भर्ती शुरू है पाँच सितंबर से। तो आगे वीडियो को शेयर ज़रूर कर देना वीडियो के साथ, ठीक है, और वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।